गंभीर समश्या हो, करियर एवं पढ़ाई की चिंता, हो व्यापार एवं नोकरी की समश्या, भग्यबाधा, साधी की समश्या, विवाहिक जीवन में हो सुख का अभाउ, पाईए अपनी सभी जोतिसिय एवं वास्तु समश्या का सरल एवं सटिक समाधान, जाना माना एक वि स्थान, श्री अक्षर जोतिस्तरपन, गत्तिगत या फोन पर अपोइंटमेंट लेने के लिए संपर्क करें, फोन नंबर डबल नाइन एट टू फाइप सिक्स वन जिरो एट नाइन जैस्री क्रिश्न, जैस्री राधे, नमस्कार दोस्तों, आपका इस चैनल में बहुत-बहुत स्वागता है, आपके लिए आज खास प्रोग्राम लेकर आया हूँ, जिसमें आपको एक बड़ा ही दूरलव उपाय बताने वाला हूँ, मित्रो, सभी अपने प्रेम को पाना चाते हैं, उस प्रेम को पाने के लिए हम किसी भी हद तक जा सकते हैं, तो उस प्रेम को पाने के लिए मैं आपको सरल उपाय बताने वाला हूँ, वो सरल उपाय अगर आप करते हैं और आपका प्रेम सच्चा है, बीना छल का है, जिसमें आप बिल्कुल भी छल नहीं रगत तो उस प्रेम को पाने के लिए आपको करना क्या है वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करना शेयर करना वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों कमेंट जरूर कर देना मित्रों आज ऐसा दुल्लव उपाय है जो आपको किसी पुस्तत में नहीं मिलेगा ये मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपने प्रेमी या प्रेमी का प्रेम किसी से हो सकता है सिर्फ प्रेमी और प्रेमी का नहीं है माता से पिता से भाई से पहन से किसी सके से किसी रिष्टेदार से आप जिसे अधिक प्रेम करते हैं और उसे अपने पास बुलाना चाते हैं उससे मिलना चाते हैं बहुत दिन हो गए तो उसको अपने पास बुलाने का एक सरनसा उपाय माप बता रहा है करना क्या है आपको कुछ नहीं करना है जिसे आप प्यार करते हैं जिसे आप प्रेम करते हैं दिल से चाहते हैं उसके बारे में आपको सोचना है कब सोचना है यह उपाय करना है आपको सोते समय जब आप सोने जा रहे हैं तो अपने बिस्तर पर बैठ जाएं बिस्तर पर बैठने के बाद आप आराम से बैठें अपने उस प्यार को याद करें उस प्रेम को याद करें उसके साथ में बिताए हुए कुछ पलों को याद करें आखें बंद करके उन पलों को अपने मस्तिस्त में याद करते रहें बिते हुए पल याद करेंगे उसके बाद में आपको क्या करना है ये मंत्र है इसको आप पांच बार, साथ बार या नो बार गोल सकते हैं मंत्र है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस मंत्र का आपको साथ बार जब करना यानि साथ बार आपको बोलना ही है मंत्र बोले आप अपने पास में थोड़ा सा चल लेकर मैठे मंत्र बोलकर और अन्त में आप थोड़ा सा चल लेकर अपने उपर चीन्टे लगाए जल से ऐसा आप करते हैं तो आपका प्यार थोड़ा चला आएगा ये मंत्र आपको कहीं नहीं मिलेगा किसी पुस्तक में ये उपाई नहीं मिलेगा ये मापको बता रहा है तो दूरुपयोग नहीं करें सदुपयोग के लिए है आप इसका सदुपयोग करें नहीं कि किसी के साथ खिलवार करें तो मित्रो ऐसा आपको तीन शनिवार करना है अगर बीच में आप एक शनिवार किया दूसरे शनिवार को नहीं किया फिर तीसरे शनिवार को किया तो ऐसा करेंगे तो फाइदा नहीं होगा लगातार लगातार आपको तीन शनिवार करना है तभी आपको फाइदा मिलेगा तो मित्रो ये छोटा सा उपाय था आप इसे करके अपने प्यार को पास सकते हैं आशा है वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया है तो लाइक और शेयर करना चलता हूँ फिर मिलूँगा नहीं जानकरी के साथ नमस्कार जैसरी किष्ण जैसरी रादे